पैसा लेना चाहते हैं या फिर बदल के यही सामान लेना चाहते हैं इसी कलर का, या फिर दूसरा कलर वगैरह लेना चाहते हैं तो एक्सचेंज पर भी क्लिक।
दोस्तों यहाँ पे मैंने shopsy से कुछ ऑर्डर मंगा रखा है, जैसा कि मुझे ऑर्डर रिसीव हो गया है, बट मैं इस ऑर्डर को return में डालना चाहता हूँ, return करके पैसा लेना चाहता हूँ। तो हम कैसे वहाँ पे बैंक जोड़ेंगे, कैसे return करेंगे, पैसा कब मिलेगा और कैसे फाइनली मैं ऑर्डर को return हम लोग कर पाएंगे, पूरा तरीका इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। वीडियो बहुत शानदार होगी, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो बिना किसी देर इस वीडियो में बढ़ेंगे आगे और आपको कंप्लीट प्रोसेस सिखाएंगे कि shopsy order हम return कैसे करते हैं, कैसे refund पाते हैं, कैसे बैंक जोड़ते हैं, सारा कुछ आपको बताऊंगा। तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा। चलिए इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और लाइव स्क्रीन पे चल के सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों मैं यहाँ पे आ चुका हूँ लाइव स्क्रीन पे। आइए बताते हैं कि shopsy के ऑर्डर को हम return कैसे करेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले मोबाइल फ़ोन में अपने फ़ोन में shopsy app को ही ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक सेक्शन दिखेगा अकाउंट का, तो हमें अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद हमें ऑर्डर्स वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसा कि देख सकते हैं मैं ऑर्डर्स पे क्लिक किया। ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे तो माई ऑर्डर वाला सेक्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और जैसा कि देख सकते हैं मेरा एक ऑर्डर डिलीवर हुआ है यहाँ पे तेरह अक्टूबर को, और इसको हम तेईस अक्टूबर तक return कर सकते हैं। तो यहाँ पे return पॉलिसी तेईस तक है, तो ठीक है, हम डेट के अंदर हैं। आज जो मेरा डेट है सत्रह अक्टूबर है, ठीक है। तो मैं यहाँ से return वाले ऑप्शन पे क्लिक कर जाऊँगा और जब क्लिक करेंगे तो रीज़न पूछेंगे आखिर क्यों आप return करना चाह रहे हैं। तो क्वालिटी पे मैं हमेशा आ, क्लिक करता हूँ और यहाँ पे प्रोडक्ट क्वालिटी इस पे पुअर वाले पे क्लिक कर दूँगा, ठीक है। और कमेंट में लिख देंगे नॉट परफेक्ट आइटम, ऐसे आपको भी लिखना होगा, ठीक है। फ्लिप सॉरी यहाँ पे shopsy और कंटिन्यू, ठीक। जैसे कंटिन्यू करेंगे कुछ पलों का वेट करना होगा और ये कह रहे हैं कि we seemed to have faced issue processing request, please resubmit your request that can try again. तो मैं दोबारा से क्लिक करता हूँ और यहाँ पे और अच्छे से लिखेंगे। तो यहाँ पे अब लिखेंगे item quality is not better, ठीक। और यहाँ पे लगा देंगे फुल स्टॉप और कंटिन्यू करेंगे। वही लिखने में थोड़ा इधर उधर करना होगा, ठीक है। देखिए आगे ऑप्शन अब आ गया ना आपके सामने। अब यहाँ पे पूछ रहे हैं कि आप पैसा लेना चाहते हैं या फिर बदल के यही सामान लेना चाहते हैं इसी कलर का, या फिर दूसरा कलर वगैरह लेना चाहते हैं तो एक्सचेंज पर भी क्लिक कर सकते हैं। बट मुझे पैसा लेना है वापस करके, आप एक्सचेंज करना चाहते हैं एक्सचेंज भी कर सकते हैं, बट मुझे वापस करके पैसा ही लेना है। तो मैं refund वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा।
और ये पूछ रहे हैं पैसा लेंगे तो किस में लेंगे, गिफ्ट कार्ड में लेंगे, बैंक अकाउंट यूपीआई में लेंगे या फिर अपने खाते में लेंगे। तो हमें तो पैसा अपने खाते में लेना है, तो हम बैंक अकाउंट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे ऐड न्यू बैंक अकाउंट है, इस पर हम जाएंगे और अपना यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे, अकाउंट नंबर डालेंगे और दोबारा से अकाउंट नंबर इसमें भरेंगे, अपना नाम यहाँ पे डालेंगे और फ़ोन नंबर डाल के यहाँ पे ऐड कर देंगे। आइए मैं सारा कोई डिटेल फिल करके फिर आगे बढ़ता हूँ। मैंने अपना पूरा डिटेल भर दिया जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। डिटेल मैंने पूरा यहाँ पर फिल किया और नीचे जब आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ऐड न्यू अकाउंट का, मैं इस पर क्लिक कर दूँगा, ठीक है, और यहाँ पे सेव कर दूँगा, ठीक। अब यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे, देखिए अकाउंट नंबर ये बता रहे हैं मिसमैच है, दोबारा से डाल देंगे और मैं ऐड न्यू अकाउंट पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ से कंफर्म कर दूँगा, ठीक। मेरा खाता ऐड हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं बैंक अकाउंट मैंने चूज भी कर लिया है, ठीक है। थोड़ा सा वेट करेंगे, दोबारा से सेम वही प्रक्रिया करना होगा। ओके करने के लिए बोले तो वही लिख के फिर से ओके कर दीजिएगा, कुछ बदल के लिख लीजिएगा। फिर रिफंड वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, बैंक अकाउंट पे जाएंगे, एग्जिटिंग अकाउंट पे क्लिक करके अपना बैंक खाता ले लेंगे और कंटिन्यू कर जाएंगे, ठीक। सबमिट रिक्वेस्ट पे दबा देंगे और हमारा यहाँ से देख सकते हैं रिटर्न सक्सेसफुल यहाँ पे पिकअप के लिए अरेंज कर दिया गया है। हमारा पिकअप 20 अक्टूबर को हो जाएगा। सारा डिटेल यहाँ पे दिखा दिया। ऑर्डर जैसे पिकअप होगा उसके 24 घंटे के बाद हमारा पैसा हमारे खाते में मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम ऑर्डर को रिटर्न कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो ना तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों।